नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है जीत स्वागत करता हूँ आप सभी का जीत स्टॉक में दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं वाट्सेप को लेकर जैसे कि आप सभी जानते हैं वाट्सेप पॉपुलर बहुत ज्यादा है सोसल मीडिया का ही एक है और इसकी सभी आप वाट्सेप के तो करते हैं जो की कर सकते हैं और आपको पता है इंडिया में 25 कोड़ो से वी ज्यादा एक्टिव उजर से वाट्सेप की यह तो सिर्फ इंडिया कांकर आया है वल्डवाइड इसका बहुत जैदा बढ़ जाता है यह तो बहुत से इसकी छोटी सी हें और उसको बिना contact list में number save क्येंrates, डॉक्यमेंट या कुछ भी शेयर कर सकेंट या चाय कर सकें Sheikh क्यों कर सकें तो आज की इस वीडियो में बड़ियो सेंडार आज किए किसी या बिना contact no.com कर सकते ुमेंट को जो है share कर सकते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आप ऐसा क्या से कर सकते हैं बेना contact number को सेप किये तो दोस्तों इसी बात पर वीडियो को लाइक कर लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ ही सब्सक्राइब कर लें ताकि जो भी निव वीडियो आती है वो अब तक सबसे पहले पहुंच सक को जिसका number हम चाहते हैं कि हम अपनी contact list में सेर ना करें क्यूंकि हमें उसे message करना है और हमें पता है कि उसके बाद हम दोबारा उसको कभी message नहीं करेंगे या हमें कभी उसकी कोई जरूरत नहीं पड़ेगी तो इसके लिए क्या होता है कि यदि हमें WhatsApp में अभी किसी को message send करन है तो हमें पहले उसका contact number सेप करना पड़ता है contact list में उसका number तो इससे हमारी contact list भी भरती हो कई बार हमें उसको delete करना भी भूल जाते हैं तो यह unwanted जो numbers होते ही हैं हमारे पास बने रहते हैं और हमें जब कि इनकी कभी जरूरत ने पड़ती तो आज की इस वीडियो में comment share करेंना image share करना video share करना तो उसका आपको number नमबर होना चाहिए कि कि यदि number नहीं है तो आप कैसे जो है share कर सकते हैं तो उसका number आपको याद होना चाहिए इसके बाद आपको जो यह share करना है यह वाट्टव को आप अपने browser में open करेंगे या यदि mobile है तो mobile के browser में WhatsApp को open करें मतलब आप ब्राउजर वाट्सेप के थुरू ही जो सेंड कर सकते हैं और भी इसके साथ सथ कुछ रिक्वाइरमेंट होती हैं तो वह मैं आपको जो है वीडियो के साथ ही साथ बताऊंगा तो चलिए अब आप चलते हैं अपने लेप्टॉप स्क्रीन पर और वहां बताते हैं कि आप कैसे दूसरों को सेयर कर सकते हैं कोई भी चीज बिना नंबर को सेप किये मैं आपको लाइब डेमो के साथ यह चीज दिखाने वाला हूँ दूस्तों इसके लिए आप अपने लेप्टॉप में या कंप्यूटर में पहली ब्राउजर ओपन कर लेंगे यदि आपके लेप्टॉप में ब्राउजर है तो आप क्रोम ब्राउजर ही ओपन करें क्योंकि क्रोम में अच्छा वर्ग करता है तो यहां पर आप टाइप करे करेंगे एसी अफ क्लिक करेंगी तो भी मैंने एपनाów लेप्टॉप से पहली से कनेक्ट करके रखा है ऐ林ud को तुम आपको कनेक्ट करके देखा दे रहा हूं सबसे पहले मैं आप इसको डिस्कनेक्ट करदे राहूं disconnect करने के लिए आपको क्या करना पड़ेका आप अपने मोबायल से इसको सकते हैं अब मैं आपको connect करके देखा रहा हूं Live-Demo के साथ कि can act के से करना है Connect के लिए आपको जैसे आप CC फिर से ओपन करेंगे तो यहां पर आपको स्टैप को open हो जाएगा और यहां पर यह QR code है QR code है तो अब आपको अपने mobile का जो WhatsApp है उसको open करेंगे और WhatsApp open करने के बाद आप यहां पर three dots पर जाएगे और यहां पर option आएगा थर्ड नमबर पर WhatsApp वेब वाटसब वेब पर आप क्लिक करेंगे और यहां पर यह Q code skin कर लेंगे जैसे आप यह Q code skin कर लेंगे तो आपका जो WhatsApp है वो आपकी laptop से connect हो जाएगा आप अपने PC से भी इसको connect कर सकते हैं तो यह तो हो गई process की कैंसे हम अपने WhatsApp को अपने laptop से connect करते हैं अब इसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको क्या करना पढ़ेगा कि सामने वाले को कैंसे message करें तो उसके लिए सबसे पहले तो आपके पास सामने वाले का number होना चाहिए आपको जो याद होना चाहिए कि विदावर नंबर तो आप कैंसे कर सकते हैं send ही नहीं कर सकती ना इसकी वाद आप एक नया टेब ऊपन करेंगे नया टेब ऊपन करने की वाद आप यहां पर टाइप करना पड़ेगा आपको e p i.dota.com इसकी वाद आपको वह नंबर यहां पर डालना पड़ेगा जिसको आपको कोई भी डॉक्यमेंट है शेयर करना जो country code 91 है तो यहाँ पर 91 तो country code हो गया अब इसके बाद आपको जिसको भी जो चीज़ send करनी है उसका यहाँ पर आप number डाल देंगे जैसे मैं number डाल ला हूँ तो जैसे मैंने यह number डाला इसकी बाद आपको enter करना है enter करेंगे तो आपको step का interface उपन हो जाएगे यहाँ पर आपको chat पर किलिक करना है जैसी आप chat पर किलिक करेंगे तो सामने वाले का option जो है chat का option आजाएगा आप उससे जो है direct इसके थूरू chat कर सकते हैं तो दोस्तों इस प्रकार से आप सामने वाले से किसी से भी chat कर सकते हैं यह सफसे आसन तरीका होता है किसी से भी chat करने का तो दोस्तों आप भी यदि किसी को चेट करना चाहें तो आप इसकी थूरू जो है आसान तरीके से चेट कर सकते हैं तो आप भी इसका जो है ट्राय कीजे एक वर जरूर तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की बाद आपको ये कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली या कभी आप ये नहीं कहेंगे कि कैसे बिना नंबर को सेप किया दूसरों को हम डॉक्कुमेंट सेयर कर सकते हैं चैट कर सकते हैं और उसका नंबर ना सेप करें तो इन सभी ची इनफॉर्मेशन है क्योंकि लोग चाहते हैं इस चीज की कई बार जरूरत भी पड़ती है कई बार ऐसा होता है कि हमें नंबर सेब नहीं करना पड़ता और सेयर भी करना पड़ता है तो इस चीज को आप जो है इस वीडियो के थूरू सॉल्व कर सकते हैं तो उम्मीद करता इस चीज के बारे में बताईए क्योंकि लोगों को इसकी जरूरत पड़ती है आप हमारे साथ बने रही है आप हमें सोसल मेडिया फेस्बुक इंस्टाक्राइम ट्विटर पर फॉलू कर सकते हैं जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगी हमारे स सद बने रही है भी है पी न लाइफ ओल विच की पिस्माइलिंग जय हिंद बन दे मातरम ना